Hello everyone and welcome back. आज के क्लास में हम दो इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहला टॉपिक जो हमारा है वो है इम्पोर्टेंस ऑफ Macro इकोनॉमिक्स। हम उड़ीसा के सिलेबस के अकॉर्डिंग सेमेस्टर 2 का macro and Indian economy subject को पढ़ रहे हैं। इस वाले सीरीज के अंदर मैं तुम्हें कंप्लीटली पूरा जो भी कुछ एग्जाम्स के लिए रेलेवेंट है, जो भी कुछ एग्जाम्स में क्वेश्चन आता है, सब कुछ पढ़ाने वाला हूं इस सीरीज के अंदर में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक दिया है, जहां पर तुम्हें ये वाला पीडीएफ मिल जाएगा, ये जो नोट्स है इसके पीडीएफ मिल जाएंगे, पास्ट ईयर के पेपर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और बहुत सारा कंटेंट तुम्हें मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा। साथ में एक व्हाट्सएप नंबर दिया गया है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस व्हाट्सएप नंबर में अपना कॉलेज का नाम मुझे व्हाट्सएप अगर कर दोगे तो मैं तुम्हें तुम्हारे कॉलेज के ग्रुप में ऐड कर दूंगा, जिससे कॉलेज से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो, bcom से रिलेटेड कोई भी अपडेट्स, सब कुछ तुम्हें मिलता रहेगा। हम उड़ीसा के अकॉर्डिंग, उड़ीसा के सिलेबस के अकॉर्डिंग bcom पढ़ाते हैं, all over Odisha syllabus same है। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। हम ऑलरेडी Macro इकोनॉमिक्स को शुरू कर लिए थे, हम सिलेबस डिस्कशन कर चुके हैं, हम मैक्रो इकोनॉमिक क्या होता है, इंडियन इकोनॉमी क्या, मैक्रो इकोनॉमी क्या होता है, माइक्रो इकोनॉमी क्या होता है, और बहुत सारे टॉपिक्स भी पढ़ चुके हैं। साथ में हम difference between micro and macro economics को भी कवर कर चुके हैं। आज के क्लास में हम दो इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं, जिसमें से सबसे पहला टॉपिक है, सबसे पहला टॉपिक जिसमें से है हमारा, एक सेकेंड, हाँ, जिसमें से सबसे पहला टॉपिक हमारा है importance and uses of macro economics, one of the most important topic. यहां से एग्जाम में 3 मार्क का क्वेश्चन या फिर एक लॉन्ग क्वेश्चन बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेड है। एग्जाम में हर यूनिट में से एक लॉन्ग क्वेश्चन आता ही आता है, जहां पर तुम्हें दो ऑप्शंस दिए जाते हैं जनरली। ठीक है, कभी कभार पेपर कुछ और तरीके से भी आ जाता है, लेकिन majority of the time paper इसी तरीके से आता है। ठीक है, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा, पेपर कैसे आता है, क्या होता है, तुम्हारे यूनिवर्सिटीज का जब भी एग्जाम्स होगा मैं उससे पहले तुम्हारा रिविजन क्लासेस वगैरह सब कुछ करवाऊंगा, टोटल कंडक्ट करवाऊंगा। तुम बस हमारे साथ जुड़ जाओ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लेना, साथ में व्हाट्सएप भी मुझे कर देना ताकि मैं तुम्हें तुम्हारे ग्रुप में ऐड कर दूं। चलो शुरू करते हैं फटाफट से, importance and uses of macro economics. ये हमारा आज का पहला टॉपिक है, importance and uses of macro economics. Exam में 3 मार्क में या फिर 7 मार्क में या 8 मार्क, कभी कभी 7 मार्क, कभी 8 मार्क, 3 मार्क, 5 मार्क, इस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चंस जनरली आ जाता है। ठीक है, अलग अलग यूनिवर्सिटीज का पैटर्न अलग अलग है, इसीलिए मैं सारा लिख दिया हूं, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग मार्क्स का अलग अलग पैटर्न बन जाता है। देखो, सबसे पहला point number 1, helpful in understanding the functioning of the economy. हम Macro इकोनॉमिक्स क्यों पढ़ रहे हैं?
हमारे सिलेबस में Macro इकोनॉमिक्स क्यों दिया गया है, Macro इकोनॉमिक्स पढ़ने से क्या होगा, यही है उसका इंपॉर्टेंस एंड यूजेस। हम Macro इकोनॉमिक्स जिसलिए पढ़ रहे हैं वही हमारा इंपॉर्टेंस एंड यूजेस है। सबसे पहला, जब हम Macro इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो हमें इकोनॉमी कैसे फंक्शन करता है, help in understanding the functioning of the economy, economy किस तरीके से फंक्शन करता है वो हमें पता चलेगा। Due to the modern and complex economy problem, it is not possible to give clear and accurate solution, because economy आज के दिन में मॉडर्न इकोनॉमी है, और ये वर्ड्स को लिखना है एग्जाम में, ठीक है। मॉडर्न इकोनॉमी है, इकोनॉमी आज के दिन में बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स भी हो गया, इतना बड़ा इकोनॉमी है, इंडियन इकोनॉमी इतना बड़ा इकोनॉमी है, तो 140 करोड़ का जनता है यहाँ पर, धीरे धीरे वो राइज भी हो रहा है, पता नहीं तुम जब वीडियो देखोगे तब तक कितना और राइज हो गया होगा। आज तो 140 करोड़ को क्रॉस कर चुका है इंडिया, ठीक है। हाँ, modern and complex economy problem, it is not possible to give clear and accurate solution. हम हमेशा क्लियर एंड एक्यूरेट सॉल्यूशन नहीं दे सकते, इस वजह से so study of macro economics is important. इस वजह से हमें Macro इकोनॉमिक्स पढ़ना पड़ेगा, अदरवाइज हमें Macro इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ना पड़ता। हम इकोनॉमी को समझना चाहते हैं, इकोनॉमी किस तरीके से फंक्शन करता है, किस चीज का किस चीज के ऊपर इंपैक्ट होता है, ये समझना जरूरी है। इस वजह से हम Macro इकोनॉमिक्स को पढ़ते हैं। Helps in understanding the functioning of the economy. Point number 1। Point number 2 में चलते हैं, फॉर्मुलेशन ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी। तुम्हें क्या लगता है जो गवर्नमेंट है वो जितना भी इकोनॉमिक पॉलिसी बनाता है, क्या उसे सपना आता है? वो अब अकॉर्डिंगली ऐसे ही अपने रातों रात सपना आया और अगले दिन एक नया पॉलिसी लेकर आ गया, क्या ऐसा होता है कभी? नहीं, हर कुछ प्लान्ड होता है, हर कुछ इकोनॉमी पॉलिसी जितना भी बनाया जाता है सब कुछ कुछ ना कुछ डेटा के बेसिस पर बनाया जाता है। वो जो डेटा होता है, वो जो स्टडी होता है, हम पहले इकोनॉमी का पूरा डिटेल में स्टडी करते हैं। स्टडी करने के बाद ही हम कोई नया प्रकार का इकोनॉमिक पॉलिसी बनाते हैं। जैसे इकोनॉमिक पॉलिसी के एग्जांपल दूं तो गवर्नमेंट जीएसटी एप्लीकेबल कर दिया 1 जुलाई 1/7/2017 को। गवर्नमेंट क्या ले आया? जीएसटी ले आया। क्यों ले आया भाई जीएसटी? क्या उसको सपना आया था? क्या उसको सपने में लगा कि जीएसटी लाएंगे तो हमें फायदा होगा? नहीं। गवर्नमेंट नोटबंदी किया था, डिमोनिटाइजेशन याद होगा सबको, डिमोनिटाइजेशन किया था गवर्नमेंट। क्यों रातों रात कर दिया? हाँ रातों रात किया, हमें रातों रात पता चला, हमें पता नहीं था। गवर्नमेंट कब से प्लान कर रहा था, गवर्नमेंट पूरा इकोनॉमी के ऊपर उसका इंपैक्ट क्या होगा, मनी सप्लाई के ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, आम पब्लिक के ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, ये सब कुछ एनालिसिस करने के बाद ही इसको इंप्लीमेंट किया।
उस हमें पता चला अचानक से रात को 8 बजे मोदी सरकार आया टेलीविजन में और बोला आज से नोट 500 हजार के नोट बंद, जाओ जो करना है करो, 500 हजार के नोट हम बंद करते हैं। लेकिन ये पता हमें लेट से चला, हमें पता चला जब मोदी, क्या मोदी भी उसी टाइम सोचा और आ गया माइक लेकर बोलने के लिए? नहीं, पहले से प्लान हुआ। पहले इकोनॉमी का जो पॉलिसी फॉर्मुलेशन था, ये जो इकोनॉमिक पॉलिसी बनाया गवर्नमेंट, ये पहले से वो सोचा, पहले उसका इम्पैक्ट को एनालिसिस किया, फिर जाकर बनाया। तो वो जो पढ़ाई, उसके पीछे जो स्टडी है वो Macro Economics के थ्रू आता है। अगर हम Macro Economics पढ़ेंगे तब हम समझ पाएंगे कि किस चीज का इकोनॉमी के ऊपर क्या इंपैक्ट होता है। ठीक है, देखो, government depends on economic forces like national income. Government का फंक्शनिंग जो होता है, गवर्नमेंट किसके ऊपर डिपेंडेंट होता है? नेशनल इनकम के ऊपर, टोटल एम्प्लॉयमेंट के ऊपर, जनरल प्राइस लेवल मतलब इन्फ्लेशन एक्सेट्रा। तो government depends on macro economic for policy formulation. Government जितना भी पॉलिसी बनाता है उसके लिए पहले Macro Economics को स्टडी करता है, मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल्स को, मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स को पहले स्टडी करना पड़ता है। वो स्टडी करने के बाद ही गवर्नमेंट क्या करता है, पॉलिसी फॉर्मुलेशन करता है। तो अभी तक हम दो पॉइंट पढ़े, Macro Economics हमें क्यों पढ़ना चाहिए, what are the importance and uses of macro economics. सबसे पहला, helpful in understanding the functioning of the economy, हमें इकोनॉमी के फंक्शन को समझने के लिए बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा। और दूसरा, फॉर्मुलेशन ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी, हम इकोनॉमिक पॉलिसी बना पाएंगे, गवर्नमेंट इकोनॉमिक पॉलिसी बना पाएगा। हम मतलब गवर्नमेंट, ठीक है। हम, अगर मैं Macro Economics में हम बोल रहा हूं तो क्या मैं पॉलिसी बनाऊंगा? नहीं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात कर रहा हूं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उस इकोनॉमिक पॉलिसी को बना पाएगा। तो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, point number 3, solution to economic problem. Economy में कोई प्रॉब्लम आ जाए, इकोनॉमी में अचानक से कोई प्रॉब्लम आ जाए, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे निकलेगा? Macro Economics को जब तुम पढ़ोगे, when you study the macro economics, जब तुम्हें Macro Economics के बारे में सब कुछ पता होगा तब जाकर तुम सॉल्यूशन निकाल पाओ। अगर तुम्हारे शरीर में कोई तकलीफ होता है, तुम कहां जाते हो? डॉक्टर के पास जाते हो, है ना? डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर तुम्हारे शरीर को स्टडी करता है और उसके बेसिस पर प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करता है और उसका सॉल्यूशन देता है। तो डॉक्टर क्या पहले से पढ़ाई किया है? यस। डॉक्टर किस चीज का पढ़ाई किया? डॉक्टर ह्यूमन बॉडी के बारे में पढ़ाई किया। वैसे ही जब इकोनॉमी के ऊपर कोई प्रॉब्लम आता है तो इकोनॉमी का प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें मैक्रो इकोनॉमिक स्टडी करना पड़ता है। हम मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स को स्टडी करेंगे तब उस प्रॉब्लम को समझ पाएंगे और उसका सॉल्यूशन निकाल पाएंगे। हम का मतलब गवर्नमेंट, ठीक है। सॉल्यूशन टू इकोनॉमिक प्रॉब्लम, जो भी इकोनॉमी का प्रॉब्लम होगा उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए, ठीक है। Macro economic provides a solution to the problem of the economy. Economy में कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, चाहे वो डिमोनेटाइजेशन हो गया, चाहे वो डिमांड कम हो गया, चाहे वो सप्लाई कम हो गया, चाहे वो मनी सप्लाई में कोई प्रॉब्लम आ गया, चाहे वो तुम्हारा कोई नेचुरल कैलामिटी हो गया, चाहे कहीं पर कोई और प्रॉब्लम हो गया, ठीक है। इकोनॉमी के ऊपर कोई भी, चाहे वो इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, चाहे वो फॉरेन एक्सचेंज का रेट बढ़ गया, चाहे गोल्ड प्राइसेस का रेट बढ़ गया, कुछ भी होता है इकोनॉमी के अंदर में, तो सारा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैक्रो इकोनॉमिक स्टडी को करके ही पता चलता है, ठीक है। तो सबसे पहला, macro economic provides a solution to the problem of the economy. These problems are the problem of unemployment. Economy में अनएम्प्लॉयमेंट आ गया, बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए, उनको काम नहीं मिल रहा है, कहीं पर भी काम अवेलेबल नहीं है। 140 करोड़ का जनता है, ऐसा नहीं कि दो चार लोग हैं कि गवर्नमेंट बुला ले, आओ बैठ जाओ यहीं पर तुम्हें फ्री में सैलरी दे दूंगा। 140 करोड़ जनता है, इसमें से अगर अनएम्प्लॉयमेंट हो जाए तो सोचो इकोनॉमी का क्या होगा, बहुत बुरा हालत हो जाएगा इकोनॉमी का, ठीक है। तो इस वजह से प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट हो, चाहे वो कोई और प्रकार का प्रॉब्लम हो, रिस्किंग और falling prices, over production, risking को जगह राइजिंग कर दें इसको, राइजिंग और फॉलिंग प्राइसेस, प्रोडक्ट का प्राइस कंटिन्यूअसली राइज कर रहा है या फिर प्रोडक्ट का प्राइस कंटिन्यूअसली फॉल कर रहा है, तो राइजिंग प्राइसेस और फॉलिंग प्राइसेस, या ओवर प्रोडक्शन हो गया, मतलब इकोनॉमी में प्रोडक्ट बिक नहीं रहा है, ज्यादा प्रोड्यूस कर दिए इकोनॉमी में, प्रोडक्शन ज्यादा हो गया है, कंजम्पशन नहीं हो रहा है, इसका सॉल्यूशन भी मैक्रो इकोनॉमिक ही हमें देगा। तो इकोनॉमी में चाहे कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक ही सॉल्यूशन, पढ़ाई करो Macro Economics का। जब तक Macro Economics नहीं पढ़ोगे तब तक सर ये हमारे क्या काम आएगा। ध्यान से सुनना, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। फ्यूचर में मुझे तो भरोसा है कि bcom के जितने भी स्टूडेंट हैं सब बहुत पैसा कमा लोगे, ठीक है। इतना पैसा तो तुम कमा ही लोगे, मुझे भरोसा है तुम्हारे ऊपर कि कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरीके से तुम बहुत सारा पैसा कमाने वाले हो आने वाले दिनों में। चाहे तुम कहीं जॉब करो, चाहे तुम अपना बिजनेस करो, चाहे तुम कोई स्टार्टअप करो, या तुम चाहे कुछ भी करो, पैसा तो तुम कमा ही लोगे। आज से मैं 5 साल बाद की बात कर रहा हूं, ठीक है। हो सकता है जल्दी कमा लो, हो सकता है कुछ एक आध साल और लेट भी हो जाए, लेकिन पैसा तो कमा ही लोगे। तो जब तुम पैसा कमा लोगे तो क्या होगा, जब तुम्हारे पास पैसा होगा, जब तुम्हारे पास बहुत सारा पैसा होगा, तुम क्या करोगे, इसे इन्वेस्ट करोगे, करोगे ना। कोई जमीन खरीदेगा, कोई फिक्स्ड डिपॉजिट करेगा, कोई शेयर मार्केट भी करेगा, तो फ्यूचर में जब तुम्हारे पास बहुत सारा पैसा होगा तो तुम्हें पता होना चाहिए ना कि पैसे को इन्वेस्ट कहाँ करना है। जब तक तुम Macro Economics नहीं पढ़ोगे, Macro Economics को नहीं समझोगे, तब तक तुम पता ही नहीं लगा पाओगे इनमें से कहाँ इन्वेस्ट करूं मैं, कहाँ रिटर्न ज्यादा मिलेगा। तुम्हें लगता होगा सर जमीन खरीद लूं क्या, जमीन में तो लोग कितने करोड़पति बन जाते हैं। हो सकता है मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर कुछ ऐसे हो उस टाइम पर कि वो टाइम पर लैंड का डिमांड कम हो जाए, लैंड का डिमांड कम हो जाए। जमीन का डिमांड क्यों आता है? जमीन का demand majority due to black economy, economy में ब्लैक मनी बहुत ज्यादा है, इस वजह से जमीन का डिमांड है। अगर ब्लैक मनी कम हो जाएगा ना तो जमीन का डिमांड भी कम हो जाएगा। तुम देखे हो कभी भी किसी भी लैंड का ट्रांजैक्शन होते हुए, अगर जमीन का प्राइस है 1 करोड़ रुपए तो गवर्नमेंट वैल्यूज का, ये मैं छोटे टाउन्स की बात कर रहा हूँ, सिटीज की बात नहीं कर रहा हूँ। सिटीज में जनरली वैल्यू उसी के आसपास होता है, लेकिन छोटे छोटे टाउन्स में मेजॉरिटी ऑफ the urban, जो रूरल एरियाज है, जो तुम्हारा मेट्रो सिटीज नहीं है, वहां पर गवर्नमेंट वैल्यू इसका 4-5 लाख रुपए होता है। हम जनरली क्या करते हैं, कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो जमीन का, हम मतलब मैं नहीं, यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, 4-5 लाख रुपए बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शन कर लेते हैं और बाकी 94-95 लाख रुपीज जो भी बचा वो कैश में ट्रांजैक्शन कर लेते हैं। ये है black money, this is black money, this is black. ऐसा अभी होता है। अगर इकोनॉमी में ब्लैक मनी खत्म हो गया, तुम्हें लगता है कोई भी इंसान 1 करोड़ रुपए बैंक के थ्रू देकर खरीदेगा जमीन? नहीं, क्योंकि ये टैक्स दिया हुआ पैसा, इस पे तुम 30% का टैक्स दियो, तो जिस पैसे पे तुम टैक्स दियो उस पैसे से जमीन तुम शायद ही खरीदोगे, इतना कॉस्टली जमीन। लोगों के पास व्हाइट मनी का बहुत शॉर्टेज हो जाएगा और उसके कारण जमीन का वैल्यू ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगा। ऐसा हो सकता है। फिक्स्ड डिपॉजिट पर रेट ऑफ इंटरेस्ट 6-7% का मिल रहा है। शेयर मार्केट में जाओगे तो हजारों कंपनीज है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, कौन सा कंपनी को कौन से पॉलिसी से फायदा हो रहा है। मान लो गवर्नमेंट कोई नया पॉलिसी लेकर आया, रूफटॉप सोलर पैनल लगाया जाएगा पूरे ऑल ओवर इंडिया में सभी घर में, मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर है, इसका इंपैक्ट कौन से शेयर के प्राइस पर होगा। मान लो गवर्नमेंट बजट में अनाउंस कर दिया इस साल रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में हम लोग 2 लाख करोड़ रुपए खर्च करेंगे, इसका इंपैक्ट कौन से कंपनी के शेयर प्राइस पर होगा। हाँ, रोड बनाने वाली कंपनी पर तो होगा, लेकिन रोड पर जो मटेरियल लगता है उन कंपनीज का भी फायदा हो सकता है, तुमको उन कंपनीज को भी स्टडी करना पड़ेगा। तो Macro Economics पढ़ना बहुत जरूरी है। जब तक तुम Macro Economics नहीं पढ़ोगे तब तक तुम ये सभी चीजें इकोनॉमी के बारे में नहीं सीख पाओगे। अगर ये सारा चीज इकोनॉमी के बारे में नहीं सीख पाओगे तब फिर फायदा क्या हुआ पढ़ाई करने का? जब फिर पैसे कमाकर फायदा क्या हुआ? पैसा कम कमाओगे, इन्वेस्ट करके ज्यादा पैसा अगर मिल जाए, रिटर्न्स अगर ज्यादा जनरेट कर पाए तो सोचो क्या होगा, है ना। तो इसलिए Macro Economics को पढ़ना जरूरी है। जैसे मैक्रो इकोनॉमिक इकोनॉमी के लिए सारा सॉल्यूशन देता है, तुम्हारे फाइनेंशियल प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन Macro Economics तुम्हें निकाल कर देगा। तुम्हें इन्वेस्ट कहाँ करना है, तुम्हें क्या बिजनेस करना है, कौन सा बिजनेस ग्रोइंग है, क्या है, ये सारा कुछ Macro Economics से तुम्हें पता चलेगा। क्लियर है बात? चलते हैं next, study of trade cycle. Point number 4 में आता है हमारा study of trade cycle. Trade cycle are caused by the fluctuation in the aggregate savings, aggregate demand and supply. Trade cycle क्या होता है? कभी कभी इकोनॉमी ऊपर जाता है, फिर नीचे जाता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे जाता है। ये साइकिल है, ये चलता रहता है। इकोनॉमी ऊपर जाता है, जिसको हम लोग इंक्रीजिंग ट्रेंड बोलते हैं, जब इकोनॉमी ग्रो कर रहा होता है, अपने हाईएस्ट पर पहुंचता है, फिर डिक्रीज होता है, लोएस्ट पर पहुंचता है, फिर हाईएस्ट, फिर इंक्रीज होता है। तो ये साइकिल चलता रहता है। ये साइकिल को समझना जरूरी है। क्यों जरूरी है? देखो, अगर मान लो ये हमारा इकोनॉमी का साइकिल है, मैं साइकिल बनाकर तुम्हें समझाता हूं, ठीक है। This is economic cycle, this is economic cycle. Economy यहां पर ऊपर जा रहा है, ठीक है, यहां पर उसका हाईएस्ट है, यहां पर फॉल करेगा, यहां लोएस्ट है, यहां हाईएस्ट। इसको समझना क्यों जरूरी है? इसको समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर तुम पैसा इन्वेस्ट करोगे तो what is the best point to invest? Point A और पॉइंट बी, कौन सा पॉइंट पर तुम पैसा इन्वेस्ट करोगे? पैसा इन्वेस्ट करने के लिए बेस्ट प्लेस है पॉइंट नंबर ए। जब इकोनॉमी ग्रो करना शुरू करेगा तब पैसा इन्वेस्ट करोगे, और जब इकोनॉमी पॉइंट बी पर पहुंचेगा विड्रॉ कर लो। जब इकोनॉमी कहां पहुंचेगा? पॉइंट नंबर बी पर पहुंचेगा, विड्रॉ करना है, यहां पर इन्वेस्ट करना है। फिर यहां से नीचे आएगा इकोनॉमी, जब पॉइंट सी में पहुंचेगा अगेन इन्वेस्ट, फिर यहां पर विड्रॉ, फिर यहां पर इन्वेस्ट, फिर यहां पर विड्रॉ। अगर तुम ये कर पाए तो पैसा मल्टी लेवल में ग्रो करेगा। 1 लाख कब 1 करोड़ बन जाएगा पता भी नहीं चलेगा तुम्हें, इतना जल्दी हो जाएगा। लेकिन अगर ऑपोजिट कर दिए, यहां इन्वेस्ट किए और यहां विड्रॉ कर दिए, जो कि अक्सर लोग करते हैं जिनको Macro Economics का आइडिया नहीं होता है। अक्सर लोग क्या करते हैं शेयर मार्केट में, जब अपना हाई पॉइंट पर होता है सबको लगता है शेयर मार्केट कितना ग्रो कर रहा है, ये और ग्रो करेगा, पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। अरे अभी भी इन्वेस्ट करने का टाइम ही नहीं है। जिस दिन शेयर मार्केट फॉल करेगा बहुत तेजी से, उस दिन पैसा डालो और भरोसा रखो कि जो नीचे जाएगा वो एक दिन ऊपर आएगा, जो एक दिन ऊपर गया है वो कभी ना कभी फिर से नीचे आएगा। ये विधि का विधान है, ये ऐसा ही चलता है, इकोनॉमी इसी तरीके से चलता है। तो better what is the best point to invest? Point A. ये पता कैसे चलेगा? जब तुम मैक्रो इकोनॉमिक को स्टडी करोगे, ट्रेड साइकिल को स्टडी करोगे, तो ट्रेड साइकिल को स्टडी करने से हमें इसका नॉलेज मिल जाएगा।
ठीक है, चलो रीड करते हैं फटाफट से, चलते हैं आगे। Point number 4, study of trade cycle. Trade cycle are caused by fluctuation in the aggregate savings, aggregate demand and aggregate supply and total production, and this problem are very common in the capitalistic economy. हम तीन प्रकार की इकोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे, कैपिटलिस्टिक, सोशलिस्टिक एंड मिक्स्ड। ये हमारा इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक होगा, लास्ट में जाकर पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी क्या होता है हम उसको पेंडिंग रखते हैं, क्योंकि आगे जाकर हमारा डिटेल में ये टॉपिक आने वाला है, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं पॉइंट नंबर 5 में, one of the most important point और सबसे बड़ा point, economic paradox. Economic paradox, what is paradox? घर में घूमने जाना है, ठीक है, परमिशन चाहिए मम्मी का भी और पापा का भी। घर में परमिशन लेते हो घूमने जाने के लिए, ठीक है। तुम गए मम्मी के पास, मम्मी बोले मुझे नहीं पता, जा पापा से पूछ ले। तुम गए पापा के पास, पापा बोले मुझे नहीं पता, जा तेरी माँ से पूछ ले। This is known as economic paradox. जहां तुम फंस गए, ये बोलता है कुछ और, वो बोलता है कुछ और, दोनों के बीच में फंस कौन गया? मैं। इसको बोलते हैं economic paradox, macro economic paradox. क्योंकि कभी कभार क्या होता है, हमारा इकोनॉमिक्स दो प्रकार से बटा हुआ है, micro economics, macro economics. Micro कुछ बोलता है ये अच्छा है इकोनॉमी के लिए, तो MACRO बोलता है नहीं ये गलत है। MACRO बोलता है कुछ अच्छा है, तो माइक्रो बोलता है ये गलत है। कभी कभार ऐसा सिचुएशन आ जाता है कि दोनों के बीच में कॉन्ट्राडिक्टरी हो जाता है। कभी कभार कुछ कुछ चीजें ऐसे भी होती है कि एक चीज इकोनॉमी के लिए भला है, वही चीज अगर हम किसी और एंगल से देखें तो वो बुरा भी है, ठीक है। तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से इकोनॉमिक पैराडॉक्स क्या होता है, जब एक ही चीज का कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट हो, कहीं नेगेटिव इंपैक्ट हो, जब किसी एक एक्शन का दो इंपैक्ट हो, किसी के ऊपर पॉजिटिव किसी के ऊपर नेगेटिव, तो उसे बोलते हैं पैराडॉक्स। तो मैक्रो इकोनॉमिक पैराडॉक्स क्या होता है, जब कोई मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर का पॉजिटिव इंपैक्ट भी है, नेगेटिव इंपैक्ट भी है। पॉजिटिव इंपैक्ट कुछ लोगों के ऊपर पड़ रहा है, नेगेटिव कुछ लोगों के ऊपर पड़ रहा है, तो तुम फंस गए, क्या करें, ये पॉलिसी को इंप्लीमेंट करें या ना करें। तो इस प्रकार के सिचुएशन को बोला जाता है मैक्रो इकोनॉमिक पैराडॉक्स। और मैक्रो इकोनॉमिक पैराडॉक्स को समझना जरूरी है। रीजन, अगर तुम बिना समझे इंप्लीमेंट कर दिए तो हो सकता है एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस हो जाए, कुछ लोगों को बहुत ज्यादा नुकसान हो जाए, कुछ लोगों को बहुत ज्यादा उसके वजह से प्रॉफिट हो जाए। क्लियर है बात? तो आओ पढ़ते हैं इकोनॉमिक पैराडॉक्स को। It is the common experience that there are many economics activity which are justified for individuals कुछ ऐसे एक्टिविटीज हैं जो इंडिविजुअल्स के लिए तो ठीक है, लेकिन this which are justified for individuals but are not justified for the economy. अगर हम एक इंसान की बात करें तो वो इकोनॉमी में उसके लिए तो अच्छा है, लेकिन अगर हम पूरा ओवरऑल इकोनॉमी की बात करें तो उनके लिए वो अच्छा नहीं होगा। जैसे सेविंग्स करना मेरे लिए तो अच्छा है, अगर मैं अपना पैसे को सेव कर रहा हूं तो मेरे फ्यूचर के लिए भला है, लेकिन इकोनॉमी के लिए खराब है। अगर मैं आज सेव कर लेता हूं, इसका मतलब इकोनॉमी में डिमांड नहीं हो रहा है, मैं गुड्स एंड सर्विसेज नहीं खरीद रहा हूं। अगर मैं गुड्स एंड सर्विसेज नहीं खरीदूंगा, अगर सबको ही गुड्स एंड सर्विसेज नहीं खरीदेंगे, सब कोई सेविंग्स करने लग जाए, तो इकोनॉमी में ओवरऑल डिमांड कम हो जाएगा। अगर इकोनॉमी में ओवरऑल डिमांड कम हो जाएगा तो फिर इकोनॉमी ऑटोमेटिकली स्लो डाउन हो जाएगा। तो ये इकोनॉमी के लिए तो खराब है। सेविंग्स अगर मैं पूरे इंडिया की बात करूं तो उसके लिए बहुत बुरा है, लेकिन अगर इंडिविजुअल पर्सन की बात करूं तो उसके लिए अच्छा है। तो इस प्रकार के सिचुएशन को हम इकोनॉमिक पैराडॉक्स बोलते हैं। कुछ सिचुएशंस ऐसे होते हैं जो इंडिविजुअल के लिए अच्छे हैं लेकिन इकोनॉमी के लिए खराब है। As the whole is other words, there are some economic activity which prove to be virtue for the individual. Individual के लिए वर्च्यू है लेकिन but vice for the society. कुछ ऐसे डिसीजंस होते हैं जो इंडिविजुअल्स के लिए अच्छे हैं लेकिन ओवरऑल सोसाइटी के लिए वो खराब है। तुम्हारा तो भला हो जाएगा लेकिन इकोनॉमी का भला नहीं होगा। प्रोफेसर बोल्डिंग बोल के एक आदमी था, ठीक है, नाम है बोल्डिंग, ठीक है, called this it is a economic paradox, इसको वो नाम दिया इकोनॉमिक पैराडॉक्स का। यही हमारा पॉइंट बना इकोनॉमिक पैराडॉक्स। प्रोफेसर समलसन बोल के एक और प्रोफेसर था, वो इस सिचुएशन को नाम दिया fallacy of composition. Fallacy of composition के नाम से वो इसको नेमिंग कर दिया। नाम याद रखना है तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम नाम को काट सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। पैराडॉक्स समझ में आ गया, एक के लिए अच्छा, सोसाइटी के लिए खराब, इंडिविजुअल्स के लिए अच्छा, सोसाइटी के लिए खराब, सोसाइटी के लिए अच्छा, इंडिविजुअल के लिए खराब। जब ऐसा कॉन्ट्रास्टिंग सिचुएशन आता है इसको बोलते हैं मैक्रो इकोनॉमिक पैराडॉक्स, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखते हैं, आओ एग्जाम्पल्स, कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं हमें। It is a particular industry, if a particular industry increases the price of its product, अगर कोई एक दुकान वाला प्रोडक्ट का प्राइस, जैसे अभी इकोनॉमी में तीन ठो मेन प्लेयर्स हैं, जियो, वोडाफोन आइडिया, एयरटेल और बीएसएनएल, चलो चार आदमी हैं जो मोबाइल नेटवर्क प्रोवाइड करे। मान लो जियो अगर प्राइस बढ़ा देता है तो ये जियो के लिए तो अच्छी बात है, जियो का प्रॉफिट होगा। एक इंडिविजुअल फर्म के लिए ये अच्छी बात है, लेकिन क्या ये सोसाइटी के लिए अच्छा है? नहीं। अगर उसके चलते बाकी लोग भी प्राइस बढ़ा दें, सबको ही प्राइस बढ़ा दे, तो इससे कौन सफर करेगा? हमारे जैसे कॉमन मैन सफर करेंगे। इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन वो इंडिविजुअल फर्म के लिए अच्छा है। तो इस प्रकार के सिचुएशन को हम इकोनॉमिक पैराडॉक्स बोलते हैं। If a particular industry increases the price of its product, it will benefit the firm of the industry, but if the increase in price is retained by other firms also, no one will be the benefited. Similarly, if an individual saves, it will benefit him. अगर मैं सेविंग करूं तो ये मेरे लिए तो अच्छा है, लेकिन इकोनॉमी के लिए ये अच्छा नहीं है। क्लियर है बात? तो ये हो गया हमारा पूरा पॉइंट इकोनॉमिक पैराडॉक्स का, पॉइंट नंबर 5। चलते हैं पॉइंट नंबर 6 के तरफ। Helpful in furthering the scope of micro economics. Micro economics को समझने के लिए, माइक्रो इकोनॉमिक्स का स्कोप को बढ़ाने के लिए, आई का मतलब होता है इंडिविजुअल, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स का स्कोप को बढ़ाने के लिए हेल्प करता है कौन? Macro economics. तो Macro Economics तुम्हें पढ़ना पड़ेगा ताकि तुम माइक्रो इकोनॉमिक्स को अच्छे तरीके से समझ पाओ। क्लियर है? Macro economics is also helpful in making laws of micro economics. ये माइक्रो इकोनॉमिक का रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने में हमें हेल्प करता है macro economics. For example the law of diminishing marginal utility, semester 1 में पढ़े होगे law of diminishing marginal utility. है सर क्या बात करते हैं सर, हम तो सेमेस्टर 1 में कुछ भी नहीं पढ़े थे, आप पढ़ाई नहीं हमको। आने दो बच्चों, आगे आओ, सेमेस्टर 3, 4, 5, 6 सब कुछ पढ़ा दूंगा, पूरा कंप्लीट पढ़ा दूंगा। हालांकि सेमेस्टर 1 भी मैं पढ़ाया हूं, तुम अच्छे से पढ़े नहीं हो, ठीक है। Diminishing marginal utility came into being only from the analysis of the behaviour of the group of people. जब हम ग्रुप ऑफ पीपल का बिहेवियर को स्टडी करेंगे तभी हम law of diminishing marginal utility पढ़ पाएंगे। तो यही हेल्प करता है हमें, Macro Economics हमें हेल्प करता है माइक्रो के फैक्टर्स को डिटरमाइन करने में, माइक्रो इकोनॉमिक्स को बनाने में। क्लियर है? ये हो गया हमारा पॉइंट नंबर 6। चलते हैं आखिरी दो पॉइंट की तरफ, point number 7 and point number 8। Point number 7, changes in the general price level. Inflation. General price level का मतलब होता है इन्फ्लेशन। अगर इकोनॉमी में इन्फ्लेशन हो रहा है तो inflation, the rise in the general price level और falling value of money is called inflation. इसको हम क्या बोलते हैं? इन्फ्लेशन बोलते हैं। जब जनरल प्राइस लेवल इंक्रीज होता है, जनरल प्राइस लेवल या falling value of money, falling value of money मतलब तुम्हारे पॉकेट में जो मनी है उसका वैल्यू कम हो रहा है। क्या वो 500 का नोट 100 का बन जा रहा है? नहीं, 500 में पहले तुम जितना सामान खरीद पाते अब कम खरीद पाओगे, क्योंकि महंगाई बढ़ गया। बिस्किट का पैकेट 100 रुपए से 200 रुपए हो गया, तो पहले तुम 1000 रुपए में 5 पैकेट 10 पैकेट बिस्किट खरीद पाते थे, अभी वही 1000 रुपए में 5 पैकेट खरीद पाओगे। This is known as falling value of money. Money का वैल्यू कम हो गया, मनी तो उतना ही है तुम्हारे पॉकेट में, लेकिन उसका जो वैल्यू है वो कम हो गया। It's called inflation and the falling general price level और rising value of money is called as deflation.
इन्फ्लेशन, प्राइस इंक्रीज होना को इन्फ्लेशन बोलते हैं, प्राइस कम होना को डिफ्लेशन बोलते हैं। INDIAN ECONOMY में जनरली हर साल इन्फ्लेशन ही होता है, डिफ्लेशन जनरली कभी नहीं होता है। To control this fluctuations economics has to derive conclusion from macro economics. ये इन्फ्लेशन डिफ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए Macro Economics पढ़ना बहुत जरूरी है। चलते हैं आगे, पॉइंट नंबर 8 और आज का हमारा आखिरी point, study of national income. National income क्या होता है? मेरा इनकम कितना है, मेरे फैमिली का इनकम कितना है। फैमिली का इनकम कैसे निकलेगा? अगर मेरे फैमिली में 5 लोग हैं, मैं पांचों का इनकम को टोटल कर दूं तो फैमिली इनकम निकल जाएगा। वैसे ही अगर इस दुनिया में 140, दुनिया मतलब इंडिया, इस इंडिया में अगर 140 करोड़ लोग हैं तो मैं सभी के इनकम को ऐड कर दूं तो इंडिया का नेशनल इनकम निकल जाएगा। तो नेशनल इनकम को डिटरमाइन करने के लिए स्टडी ऑफ नेशनल इनकम, क्योंकि नेशनल इनकम हमें बताता है बहुत सारा चीज कि तुम किस, हमारा कंट्री किस लेवल पर है, कंट्री के अंदर पॉवर्टी कितना है, रिच क्लास कितने हैं, पुअर क्लास कितने हैं, ये सब कुछ हमें पता चलता है नेशनल इनकम से। To make plans regarding population controls, हमें पॉपुलेशन को कंट्रोल करना पड़ेगा जो कि गवर्नमेंट के द्वारा तो मुश्किल ही दिख रहा है। Population control, defence purpose etcetera. The study of national income is very helpful. National income को पढ़ना बहुत जरूरी है। The study of national income has become possible only with the growth of macro economics. Macro economics के वजह से ही हम नेशनल इनकम को स्टडी कर पा रहे हैं। अगर Macro Economics नहीं होता तो हम नेशनल इनकम को भी स्टडी नहीं कर पाते। क्लियर है बात? तो ये हमारा टॉपिक हुआ importance and uses of importance, ये हमारा टॉपिक हो गया। हाँ, ये importance and uses of macro economics. 8 point पड़े हैं, एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन के फॉर्म में भी आता है और मीडियम साइज का 3 मार्क 4 मार्क में भी कभी कभार आ जाता है। एक पॉइंट का 1 मार्क्स नहीं मिलता है। बुक में अगर 8 पॉइंट है, एग्जाम में आठों लिख कर आना है, कोई भी पॉइंट को नहीं छोड़ना, चाहे वो 3 मार्क का क्वेश्चन आए चाहे वो 8 मार्क का क्वेश्चन आए, तुम्हें हमेशा सारा पॉइंट लिख कर आना है, अदरवाइज पूरा फुल मार्क्स नहीं मिलेगा, आधा एक मार्क तो कहीं ना कहीं काट दिया जाएगा। बेटर है ऐप को डाउनलोड कर लेना, ये पूरे नोट्स मोबाइल एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। साथ में जो व्हाट्सएप नंबर नीचे दिया गया है उसमें मैसेज जरूर से कर देना, मैं तुम्हें तुम्हारे ग्रुप में ऐड कर दूंगा और बहुत सारी चीजें मैं तुम्हारे साथ शेयर करूंगा, तो मुझे व्हाट्सएप जरूर से कर देना, ठीक है। Bye bye everyone and thank you.